हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे मैंने आप सभी से कहा था, आप सभी को लगातार मैसेज आ रहे थे कि सर एक बार फॉर्मेट लिख के दिखा दीजिए, Letter में हमें कैसे लिखना है। तो दोस्तों, मैं आज hindi और अंग्रेजी माध्यम दोनों में तरीके से आपको Letter लिख के पूरे तरह से दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे फॉर्मेट तैयार करना है और कैसे जो अपनी शिकायत है स्कूल के पास लेके जाना, Letter में क्या-क्या लिखना है। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हम hindi की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों hindi में जो भी छात्र hindi मीडियम के अपने स्कूल में, अ, कैसे लिख सकते हैं Letter, जो hindi में लिखना चाहते हैं, अंग्रेजी में लिखना चाहते हैं। तो hindi में अगर जो भी लिखना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको लिखना है सेवा में प्रधानाचार्य जी, ठीक है, प्रधानाचार्य महोदय भी लिख सकते हैं आप। फिर जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं उस स्कूल का नाम यहाँ पर आएगा और नाम के बाद दोस्तों आपके स्कूल का एड्रेस, यानी अगर आपका स्कूल जो है दिल्ली में है, दिल्ली में कहाँ पर है, दिल्ली में अगर, अ, मान लेते हैं पंजाबी बाग है, पीरागढ़ी है, पश्चिम विहार है, तो वहाँ का नाम आएगा। और उस स्कूल के बाद दोस्तों इसका जो कोड आएगा, आपके स्कूल का पिन कोड आएगा। जैसे अगर मान लेते हैं अगर नांगलोई में किसी का स्कूल है तो double one double zero four one आएगा, ठीक है। इस तरह से आपको अपने स्कूल, अपने एरिया का पिन कोड भी डालना होगा एंड में। अब दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है क्या, सब्जेक्ट, विषय। तो विषय क्या है दोस्तों, विवाद निपटान, ठीक है, यानी dispute settlement. तो विषय सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, तो विषय पर आपको ध्यान रखना, तो विषय विवाद निपटान, और जिस विवाद निपटान से संबंधित है यहाँ पर आपको लिख देना है कि, कि आपके नंबर जो काटे गए इस तरह से जो भी है होना चाहिए आपका। अब आपको Letter शुरू करना है महोदय से कि महोदय निवेदन यह है कि मैं कक्षा, अब कक्षा के बाद दोस्तों अगर आप टेंथ क्लास में तो टेंथ क्लास का आएगा, अगर आप ट्वेल्थ क्लास से हैं तो ट्वेल्थ क्लास का यहाँ पर आएगा, और उस ट्वेल्थ क्लास के बाद जिस भी सेक्शन में आप ए बी सी डी तो सेक्शन का नाम भी आएगा, ठीक है। यहाँ तक कंफर्म हो गया। अब आपको लिखना है कि छात्र का नाम, अब जी आपका नाम क्या है, अगर आपका नाम अंकित है, राहुल है, ठीक है, शरीफ है, जो भी नाम है आपका वहाँ पर अंकिता है, जो भी नाम है आपका छात्र नाम आएगा। मैं आपके विद्यालय का एक, विद्यालय के एक आदर्श विद्यार्थी हूँ, ठीक है। यहाँ तक लिखने के बाद अब आपको अपने पत्र लिखने का उद्देश्य बताना है। उद्देश्य क्या है दोस्तों आपको पत्र लिखने का, वही उद्देश्य है कि जैसे आपको, अ, किस आधार पर आपको अपना जो नंबर कम किया गया है, जो भी आपके साक्ष्य है वहाँ पर लिखने पड़ेंगे कि महोदय आप हम मेरी जो class 10th में इतने नंबर आए हैं, class 10th में जितने नंबर हैं, क्लास इलेवेंथ में कितने नंबर हैं, ठीक है। तो ये सारे प्री बोर्ड में जो भी आपके पास सबूत है वो सारी चीज़ यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अगर कोई आपके पास रिकॉर्डिंग का साक्ष्य है कि भाई हम हमारे स्कूल से पैसे मांगे गए हैं या कोई लिखित साक्ष्य है, तो वहाँ पर भी आप यहाँ पर आपको लिख देना स्पष्ट तरीके से, ठीक है। अब ये बताना आपको अगर आपके class 10th में अच्छे नंबर आए हैं, क्लास नाइन्थ में अच्छे नंबर आए हैं, इलेवेंथ में अच्छे नंबर आए हैं, और लेकिन अच्छे नंबर मिलने के बावजूद मुझे है मुझे बोर्ड में नंबर कम मिले हैं, मेरे 94 नंबर आए थे इलेवेंथ में और नाइन्थ और टेंथ में 95 आए थे, बट जो बोर्ड में कम नंबर आए, तो इस ये चीज़ आपको यहाँ पे लिख के दिखा देनी है, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद दोस्तों आपको क्या लिखना है, ये पूरी चीज़ समाप्त हो जाने के बाद यहाँ Letter स्पष्ट रूप से क्लियर कर देना है, ठीक है, सटीक शब्दों में, और ताकि टीचर को अच्छा लगे, इस प्रिंसिपल को देखने में अच्छा लगे, पूरा अपना उद्देश्य बता देना है। एंड में आपको क्या करना है दोस्तों, समाप्त करते हुए सर धन्यवाद या धन्यवाद सहित आपको लिख देना है। फिर आपका आज्ञाकारी से फिर लास्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर दोस्तों फिर आपका नाम आएगा, ठीक है, नाम, फिर क्लास और सेक्शन वर्ग, roll number, mobile number, email ID, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लिख के दोस्तों आपको अपने स्कूल के प्रिंसिपल को दे देना है। जी दोस्तों आपका पूरा Letter हो जाता है कंप्लीट। तो ये आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक बार कि आपको कैसे Letter को लिखना है, ठीक है, बिल्कुल सटीक तरीके से, बिल्कुल भी काट छाट नहीं की गई इसमें दोस्तों। अब बात करते हैं इंग्लिश में। जो छात्र इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो उनके लिए भी बिल्कुल सेम ऐसे, लेकिन वो इंग्लिश में है। तो यहाँ पे सिंपल से आपको क्या लिखना है, जैसे आप फॉर्मल Letter लिखते हैं ना, formal letter to the principal, name of the school, जिस भी आप स्कूल में पढ़ते हैं तो उस स्कूल का नाम यहाँ पर आ जाएगा, उस स्कूल का एड्रेस आ जाएगा, फिर डेट आ जाएगी, ठीक है, जिस डेट को आप पत्र लिख रहे हैं। अगर आज नौ तारीख में आप पत्र लिख रहे हैं तो आज आपकी डेट यहाँ पर लिखी होनी चाहिए। क्लियर हो गया। अब सब्जेक्ट दोस्तों लिखना है। सब्जेक्ट क्या है दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर dispute settlement, ठीक है, तो एप्लीकेशन फॉर dispute settlement लिख के ये इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर अब आपके प्रिंसिपल है तो सर है या मैडम है तो सर या मैडम लिखना है आपको। फिर लिखना है यहाँ से दोस्तों I beg to say that I am a students of class. अब क्लास के बाद आप जिस क्लास से हैं, टेंथ से हैं या ट्वेल्थ से हैं, फिर वही चीज़ें, और फिर section A B A section से, बी सेक्शन से, सी सेक्शन से, डी सेक्शन से, एट योर स्कूल, आपके स्कूल का मैं छात्र हूँ इतने सेक्शन का। I am writing this application to inform you. अब आपने जो पत्र लिख रहे हैं किस लिख रहे हैं वो बता देना कि आपको जो डिस्प्यूट है, यदि आपके भाई class 12th में है तो आप बताएं कि भाई मैं class 10th में मैं 95% आया मेरा, क्लास इलेवेंथ में 94% आया है, बट ट्वेल्थ में मुझे 57% दिया गया है। तो वो सारी चीज़ें आप ना डिक्टो यहाँ पर लिखेंगे पूरे विद प्रूफ रोल नंबर के साथ, ठीक है। क्लास इलेवेंथ में कितने नंबर आए हैं, class 10th में कितने नंबर आए हैं, क्लास नाइन्थ में ट्वेल्थ में कितने नंबर आए, वो सारी चीज़ें आप लिखना है। फिर आपको बता देना कि हमारे साथ व्यवहार गलत किया गया है। यदि इसके बाद अगर आपके पास कोई रिकॉर्ड है किसी टीचर का, किसी प्रिंसिपल का, किसी चीज़ का भी कोई रिकॉर्ड है कि भाई आपसे पैसे की मांग की गई है, तो वो सारी चीज़ आपको बतानी हाँ मेरे पास ये साक्ष्य है, तो इस Letter में उसको इन्फॉर्म कर देना है। बस यहाँ तक लिखने के बाद कंप्लीट हो गया आपका Letter दोस्तों। अब लास्ट में चीज़ आपको क्या, फिर आपको लिखना है थैंकिंग यू, योर्स ओबीडिएंटली या फेथफुली या सिंसियरली, जो भी लिख सकते हैं आप। फिर आपका नाम आएगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, आपका नाम आएगा, फिर क्लास एंड सेक्शन, फिर roll number, mobile number, Gmail ID, ये सारी चीज़ें लिखकर आपको अपने स्कूल के प्रिंसिपल्स को दे देनी है। तो ये है दोस्तों Letter का फॉर्मेट जो हमें dispute settlement कमेटी के के लिए स्कूल के प्रिंसिपल को लिखना है। आप बिल्कुल इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और उसको पूरी तरह से अपना काम कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो दोस्तों अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर देना। आई होप मैंने आपको सारे जो है आपने मुझसे कहा था वो सारे पूरी कर पाया हूँ। तो अगर आपको दोस्तों ज़रा भी वीडियो पसंद आई तो इसे ज़रूर लाइक कर दिए, शेयर कर दिए और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। तो इसी आपसे प्रार्थना करता हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।